नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Bollywood Unboxing में। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं इंडियन फिल्म इंडस्ट्री के काउबॉय कहे जाने वाले actor cum director Feroz Khan की फिल्म janbaaz के बारे में। दोस्तों, Feroz Khan की यह फिल्म जिन हादसों और हालातों से गुजरते हुए पर्दे तक पहुंची, वह भी किसी दिलेरी से कम नहीं। दोस्तों, Feroz Khan ने इस फिल्म के लिए तमाम नए रिश्ते बनाए, तमाम पुराने रिश्ते तोड़े और यहाँ तक कि अपने खून के रिश्तों में भी दरार डाल बैठे। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल Bollywood Unboxing पर नए हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि हम फिल्मों से जुड़ी अंदर की बातें आपके लिए लाते रहते हैं। दोस्तों, Feroz Khan इंडस्ट्री के उन गिने चुने सितारों में से एक हैं जिन्होंने पहले राज कपूर, देवानंद और दिलीप कुमार की तिकड़ी के समय अपनी पहचान बनाने में कामयाबी पाई और फिर राजेश खन्ना, अमिताभ बच्चन और धर्मेंद्र के दौर में खूब शोहरत बटोरी। साल 1972 में फिल्म अपराध से Feroz Khan निर्देशक बने और इसके बाद बनी अगली दोनों फिल्में धर्मात्मा और कुर्बानी भी सुपरहिट रही। फिल्म कुर्बानी से Feroz Khan ने इतना पैसा कमाया कि उनके पास रखी तिजोरियां भी पैसे रखने के लिए कम पड़ गई थी। फिल्म कुर्बानी इतनी बड़ी हिट साबित हुई थी कि Feroz Khan को एक नए तरह का सिनेमा अपने सपनों में दिखने लगा था। इस सिनेमा में अब परंपरागत कहानियों के लिए कोई जगह नहीं थी। लेखक जोड़ी सलीम जावेद में से सलीम खान को वह अपने साथ विदेश घूमने ले गए। दोनों लगभग महीने भर साथ घूमे, विदेशों में बार देखे, पब देखे, ऐश के वे सारे मुकाम देखे जहां Feroz Khan अपनी एक ऐसी फिल्म देख रहे थे जिसे वे इंटरनेशनल मार्केट में रिलीज़ कर सकें। वे ऐसी फिल्म बनाना चाहते थे जो हिंदी में देसी दर्शकों की पसंद के हिसाब से बने और अंग्रेजी में बने तो ऐसे दृश्यों के साथ कि हॉलीवुड को भी मात दे दे। दोस्तों, कुर्बानी 1980 में रिलीज़ हुई और अगले छः साल तक Feroz Khan ऐसा कुछ करते रहे कि इंडस्ट्री भी हैरान रह गई कि वे आखिर करना क्या चाहते हैं। दोस्तों, फिल्म कुर्बानी की रिलीज़ से पहले Feroz Khan ने एक फिल्म 1977 में शुरू की थी जीनत अमान के साथ। फिल्म का नाम था कसक। लेकिन फिल्म का कुछ हिस्सा शूट करने के बाद उन्होंने ये फिल्म बंद कर दी और फिर कुर्बानी पर काम चालू कर दिया। फिल्म कुर्बानी ब्लॉकबस्टर रही तो फिर वे इस पुरानी फिल्म कसक को पूरा करने की सोचने लगे। इस बार उन्होंने जीनत अमान की जगह परवीन बाबी को लिया और साथ में लिया Rekha को। Feroz Khan के अलावा फिल्म में शत्रुघ्न सिन्हा थे और संजीव कुमार भी थे। फिल्म की शूटिंग लगभग दो महीने तक चली और एक दिन परवीन बाबी मुंबई से अचानक गायब हो गई। परवीन बाबी के जाने और सलीम खान के सीन में आने के बाद Feroz Khan ने janbaaz नाम की एक नई फिल्म शुरू कर दी। हिंदी और अंग्रेजी में एक साथ बनने वाली इस फिल्म के लिए Feroz Khan ने लंदन में तमाम विदेशी मॉडल्स के साथ Rekha पर एक गाना शूट किया।
गाना था एक तो कम जिंदगानी। कहते हैं इस गाने के शूट के बाद Feroz Khan और Rekha में किसी बात को लेकर कहा सुनी हो गई। Feroz Khan ने फिल्म से Rekha को निकाल दिया। लोग अब तक यही समझ रहे थे कि Feroz Khan अपनी पुरानी फिल्म कसक को ही Janbaaz के नाम से बना रहे हैं, क्योंकि दोनों फिल्मों में ये दो हीरोइनें थी और दोनों के किरदार स्टेज सिंगर के रखे गए थे। Rekha से पंगा होने के बाद Feroz Khan ने अपना डायरेक्शन चेंज कर दिया। अब 1983 में उन्होंने एक नई फिल्म लॉन्च की और नाम हालांकि इसका भी Janbaaz ही रखा, लेकिन उन्होंने लोगों से जो स्टार कास्ट इस बार मिलवाई वो पूरी तरह अलग थी। Feroz Khan ने अपने दोनों भाइयों संजय खान और अकबर खान को भी फिल्म में ले लिया था, लेकिन Feroz Khan और अकबर खान में नोकझोंक शुरू हो गई और फिरोज़ ने अपने भाइयों के साथ फिल्म बनाने का आइडिया कैंसिल कर दिया और नई कहानी की तरफ बढ़ गए। कहानी इस बार दो भाइयों की थी, जिसमें एक जिम्मेदार पुलिस ऑफिसर है और एक मस्त मौला टाइप का इंसान है। इंस्पेक्टर के किरदार में खुद Feroz Khan और उनके भाई के किरदार में Anil Kapoor, और Anil Kapoor के सामने कास्ट किया गया था Dimple Kapadia को। दोस्तों, Feroz Khan के किरदार राजेश के सामने स्पेशल अपीयरेंस में फिल्म में कास्ट किया गया था Sridevi को। Sridevi ने पहले तो फिल्म की कहानी सुनने के बाद फिल्म करने से मना कर दिया। तब Feroz Khan ने फेंका अपना तुरुप का इक्का और ये था Sridevi से उनका तमिल में बात करना। Feroz Khan बहुभाषी इंसान थे, उन्हें तमिल के अलावा कन्नड़ भी अच्छी तरह आती थी। Sridevi को उनका तमिल में बात करना भा गया। दोस्तों, Janbaaz वह पहली फिल्म है जिसमें Sridevi ने अपनी डबिंग खुद करना शुरू की और वह भी Feroz Khan के हौसला बढ़ाने पर। फिल्म में Sridevi पर फिल्माया गया गाना जिसे आनंद बख्शी ने लिखा था, आज भी बहुत पॉपुलर है। दोस्तों, फिल्म की कहानी भी Feroz Khan अब तक अपने दोस्त के के शुक्ला के साथ मिलकर पूरी तरह बदल चुके थे और इस बात की जानकारी भी सलीम खान को दे आए थे। हाँ, Feroz Khan ने सलीम खान से गुजारिश की कि वह फिल्म का टाइटल उन्हें Janbaaz ही रखने की मंजूरी दे दे। दोस्तों, सलीम खान ने जो फिल्म पहले लिखी थी उसमें Feroz Khan ने जिस तरह उत्तेजक सीन डाले थे उससे सलीम खान वैसे भी खुश नहीं थे। उन्होंने इस बात का शुक्र मनाया कि अब फिल्म में उनका नाम नहीं जा रहा है और खुशी-खुशी फिल्म का टाइटल Feroz Khan को दे दिया। Feroz Khan ने सलीम खान की लिखी फिल्म तो नहीं बनाई, लेकिन उस फिल्म के लिए जो गाना उन्होंने Rekha पर लंदन में शूट किया था उसे ज़रूर इस फिल्म का हिस्सा बनाया, जो कि अपने टाइम का सुपरहिट गाना रहा था और गाना था एक तो कम जिंदगानी। दोस्तों, Hollywood film duel in the sun पर आधारित फिल्म Janbaaz Anil Kapoor को अपनी चर्चित फिल्म मशाल के प्रीमियर पर मिली थी।
निर्देशक यश चोपड़ा ने Anil Kapoor की उस दिन खूब तारीफें की और मशाल के प्रीमियर वाली रात Janbaaz के अलावा Anil Kapoor ने एक और फिल्म साइन की थी, जो थी निर्माता निर्देशक सुभाष घई की फिल्म मेरी जंग। दोस्तों, कम ही लोगों को मालूम होगा कि Janbaaz फिल्म में Anil Kapoor को ये रोल कमल हासन के मना करने पर मिला था। हालांकि कमल हासन की ही कई रीमेक फिल्मों में Anil Kapoor ने काम करके अपनी पहचान बनाई थी, लेकिन ये पहली फिल्म रही जिसे लिखा तो गया था कमल हासन के लिए, लेकिन इसमें काम किया Anil Kapoor ने। दोस्तों, फिल्म Janbaaz के बाद Feroz Khan, Anil Kapoor, जैकी श्रॉफ और खुद को लेकर भारतीय सेना पर एक फिल्म यलगार बनाने का ऐलान कर रहे थे। Sridevi ने Janbaaz में जो स्पेशल अपीयरेंस दी थी वह इसी फिल्म यलगार को बतौर हीरोइन साइन करने के बाद ही दी थी, लेकिन Feroz Khan की जैकी श्रॉफ से कुछ अनबन हो गई तो उन्होंने जैकी श्रॉफ को फिल्म से निकाल दिया। जैकी और अनिल की दोस्ती उन दिनों ऐसी थी कि जैकी गए तो Anil Kapoor ने भी फिल्म से हाथ खींच लिए और ये फिल्म फिर बन ही नहीं पाई। बाद में इसी नाम से Feroz Khan ने एक फिल्म बनाई, उसमें कैरेक्टर थे संजय दत्त, नगमा और मनीषा कोइराला। दोस्तों, फिल्म Janbaaz में Amrish Puri ने Feroz Khan के फादर की भूमिका निभाई है। असल ज़िंदगी में Amrish Puri Feroz Khan से मात्र सात साल बड़े थे। Amrish Puri वाली भूमिका के लिए Feroz Khan अमजद खान को लेना चाहते थे, लेकिन बात बन ही नहीं पाई। दोस्तों, कादर खान को फिल्म में डायलॉग लिखने और मेन विलेन की भूमिका ऑफर की गई थी, लेकिन कादर खान तब तक विलेन की भूमिका करना छोड़ चुके थे। इसके चलते मदन जोशी ने फिल्म के डायलॉग लिखे और खलनायक की भूमिका के लिए रजा मुराद को कास्ट किया गया था। फिल्म में संगीत की बात करें तो Kalyan ji Anand ji ने Feroz Khan के कहने के अनुसार संगीत पूरी तरह वेस्टर्न इंस्ट्रूमेंट पर बनाया था। इस फिल्म में उन्होंने म्यूजिक के साथ खूब प्रयोग किए और हिंदी सिनेमा के दर्शकों ने उन्हें खूब पसंद भी किया। वह डिस्को का दौर था और फिल्म के सारे गाने Feroz Khan ने फिल्माए भी उसी अंदाज में थे। दोस्तों, 1986 वाले साल में Feroz Khan की यह फिल्म कमाई के मामले में छठे नंबर पर रही थी और फिल्म सुपरहिट रही। इस साल नंबर वन पर रही सुभाष घई की मल्टी स्टारर मूवी कर्मा, जिसने लगभग सात करोड़ रुपए का बिजनेस किया था। दूसरे नंबर पर रही ऋषि कपूर और Sridevi की फिल्म नगीना और तीसरे नंबर पर थी अमिताभ बच्चन की साउथ के डायरेक्टर की फिल्म आखिरी रास्ता। दोस्तों, फिल्म Janbaaz के प्रीमियर में मेहमानों की लिस्ट उतनी ही बड़ी थी जितनी की कुर्बानी के समय थी, लेकिन Feroz Khan के दोनों भाई संजय खान और अकबर खान प्रीमियर पर अनअवेलेबल रहे। इसके जवाब में Feroz Khan संजय खान की फिल्म काला धंधा गोरे लोग के प्रीमियर में शामिल नहीं हुए। दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल Bollywood Unboxing को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।